Hello guys, welcome back to my channel. आपका स्वागत है फिर से मेरी चैनल TechnicalVerbs में। तो गाइस आपको पता होगा, शायद शायद आप मेरे सब्सक्राइब रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि मैंने एक पहले एक वीडियो बनाया था बीएसएनएल के ऊपर कि don't buy this SIM BSNL, और उसमें मैंने आपको थोड़ा सा दिक्कत बताया था, थोड़ा सा अच्छी बात, थोड़ी सी बुरी बात, ये रहा सारा कुछ मैंने आपके साथ शेयर किया था। ओके, तो आज के वीडियो में मैं मेरा खुद का पंद्रह दिनों का एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ बीएसएनएल सिम लेने के बाद। ओके, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मेरे साथ क्या-क्या प्रॉब्लम फेस हुआ है, क्या अच्छी बात है, क्या बुरी बात है, अगर आप बाहर जाते हो तो क्या आपको दिक्कत फेस होने वाली है, पेमेंट करते टाइम आपको क्या फेस प्रॉब्लम, प्रॉब्लम फेस हो सकता है, बीएसएनएल की कॉलिंग का सर्विस कैसा है, नेटवर्क कैसा है, क्या-क्या इश्यू है, सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, और अगर आपने ये वीडियो को देख लिया तो आप एक परफेक्टली एक समझ जाओगे कि आपको बीएसएनएल का सिम लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ओके सो गाइज़, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरी चैनल पे नए नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज़, मैं आपको बताता हूँ कि मैंने बीएसएनएल में पोर्ट करवाया है। मैं अदर कनेक्शन में डायरेक्ट अदर कनेक्शन से बीएसएनएल कनेक्शन में आया हूँ, और मुझे उसमें कौन सा प्लान मिला है वो मैं आपको बता देता हूँ। मुझे तीन मंथ की वैलिडिटी के साथ प्लान मिला है और डेली का दो जी बी डेटा और अनलिमिटेड कॉलिंग और डेली के हंड्रेड एस एम एस तीन महीनों के लिए, सॉरी तो तीन महीनों, सॉरी तीन महीनों के लिए नहीं, दो महीनों के लिए मुझे साठ दिन के लिए वो प्लान मिला है गाइस। ओके, तो मुझे अच्छा लगा कि काफ़ी सस्ता है और सेवेंटी रुपीज़ में सारा कुछ हो गया। ओके, बाद में सिम कार्ड एक्टिव हो गया, सब कुछ सही से हो गया। बाद में मैं मेरे खुद का एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ओके, तो पहले बात करते हैं उसके कॉलिंग के जो भी है नेटवर्क के बारे में। पहले नेटवर्क ले लेते हैं। तो नेटवर्क कैसा है गाइज़? सो गाइज़, इन दिनों में मैं आपको बताऊं तो एक दो एक दो एक दो डंडिया ही रही है, तीन डंडिया रही है, बट उससे ज़्यादा नेटवर्क आ ही नहीं रहा है गाइज़। इवन आप छत पे चढ़ के भी अपना फ़ोन ऊपर करके भी देखो तो भी नेटवर्क का डंडिया है वो आ नहीं रहा है। और अगर आप नीचे अपने नीचे वाले रूम में चले जाओ तो बिल्कुल नेटवर्क नहीं आएगा, ज़ीरो परसेंटेज शायद होगा, आएगा, कॉल भी आ सकता है, बट नेटवर्क आपका इतना नहीं दिखता है गाइस। ओके, तो ये कुछ नेटवर्क का इश्यू हो सकता है। अगर आपका कोई भी सामने से कॉल आने वाला है तो आपको शायद दिक्कत दे सकता है, not reachable ऐसा कुछ आप सामने वाले को सुनाई दे सकता है, तो आपका जो कॉल है अर्जेंट कॉल वो मिस हो सकता है इसके नेटवर्क के कारण। ओके, तो ये शायद आपको प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरी बात कॉलिंग। तो गाइस कॉलिंग के मामले में BSNL अच्छा है, प्रॉब्लम बहुत फेस नहीं हुई है, बट कभी कभार सामने से कोई भी कॉल करता है तो उसको जो कोरोना वायरस का ट्यून है वो सुनाई देता है, वो बोलता है तीस सेकंड के लिए, बाद में आपका कॉल जाता है। तो आप शायद इमरजेंसी के कॉल करना चाहते हो, आपके फ़ोन में कोई भी अगर कॉल करेगा तो उसको वो पहले सुनना होगा, बाद में आपको कॉल लगेगा, तो कोई भी इमरजेंसी कॉल आएगा तो दिक्कत आपको होने वाली है। और दूसरी बात, कभी कभार फ़ोन सामने नहीं लगता है, अगर नेटवर्क थोड़ा सा डाउन होता है तो आपका कॉल भी नहीं आ पाता है और आपका भी कॉल नहीं लग पाता है। तो ये कुछ दिक्कत मुझे यहाँ पे फेस हुई है गाइस कॉलिंग के मामले में, तो इस बात का आप ध्यान रखना। अब बात करते हैं इंटरनेट डेटा की। तो गाइस डेटा वगैरह ज़्यादा देते हैं BSNL वाले, सस्ते में देते हैं, बट दिक्कत कब फेस होगी, आप जब भी बाहर जाओगे वहाँ पे किसी ऐप से आपको पेमेंट करना होगा, किसी बार कोड को स्कैन करना होगा। अगर आप कोई भी ऑनलाइन से शॉपिंग किया होगा और आपने कोई भी फ़्लिपकार्ट अमेज़ोन से आपने कोई भी चीज़ें मंगाई होगी और जब भी उसका पेमेंट करने का टाइम होगा तो BSNL के नेट से सारा कुछ अच्छे से नहीं होगा, क्योंकि मैंने हाल ही में पेमेंट कर किया था। गाइस आप ट्रस्ट करोगे कि ऑनलाइन पे हुआ ही नहीं था, क्योंकि BSNL के नेट पे प्रॉब्लम है कि फ़्लिपकार्ट का सॉरी फ़्लिपकार्ट का ऐप का रिस्पॉन्स ही नहीं है, फ़्लिपकार्ट ऐप ओपन ही नहीं होता है गाइस। तो ये कुछ प्रॉब्लम फेस होता है। और अगर आप कोई भी मर्चेंट पे, आप कोई भी शॉप पे जाके आप अगर बारकोड स्कैन करना है और वहाँ पे नेटवर्क नहीं रहा तो गाइज़ आपका पेमेंट नहीं हो पाएगा। उस टाइम पे आपको ज़्यादा तकलीफ़ देगा ये BSNL का network, BSNL sim card जो मुझे दिया था गाइज़। और मैंने फुल ही एक्सपीरियंस पंद्रह दिन में ही ले लिया है कि BSNL का सिम कार्ड कैसा है, सारा कुछ ले लिया है और क्यों इतना सस्ता दे रहा है BSNL गाइस। और आपको लगेगा कि BSNL सस्ता है तो आप ले लीजिए तो आपके पैसे बच जाएंगे। मैंने भी वही समझ के BSNL का सिम कार्ड को परचेज़ किया था और अब मैं इस वीडियो में मेरा रिव्यू दे रहा हूँ कि प्लीज़ डोंट बाय, मत लीजिए BSNL, क्योंकि अगर आपको अच्छा सा नेटवर्क चाहिए और आपका काम अच्छे से चलना है तो गाइस कोई भी अदर कंपनी पे शिफ्ट हो जाइए। क्योंकि मेरे पास ब्रॉडबैंड था तो मैंने ये लिया था। अगर आपके पास ब्रॉडबैंड है तो सस्ते के चक्कर में मत फंसना।
आपके कोई भी एयरटेल या वी आई का सिम ले लेना, क्योंकि क्योंकि उसका नेटवर्क भी अच्छा है। थोड़ा सा महंगा है बट नेटवर्क अच्छा चलता है, तो थोड़े से ज़्यादा रुपये देने में आपको अच्छा सा एक सर्विस मिलता है, तो आप ले लीजिए ले लीजिए गाइस। क्योंकि बीएसएनएल में आप कम रुपये देते हो तो सर्विस भी अच्छा नहीं मिलता है, उसका नेटवर्क भी अच्छा नहीं मिलता है और कॉलिंग भी अच्छा नहीं है और इंटरनेट भी काफ़ी बकवास है, जो मैंने पंद्रह दिन में एक्सपीरियंस किया है गाइस। तो आप समझ ही गए होंगे कि अगर आप बीएसएनएल लेने जा रहे हो तो रुक जाइए। और एक बात, अगर आपके लोकेशन में अच्छा चलता है तो ले लीजिए बीएसएनएल, तो आप अच्छी बात है। बट आप ये बात समझिए कि आप अपने लोकेशन से कहीं बाहर जाओगे और वहाँ पे अगर नेटवर्क नहीं रहा है तो गाइस काफ़ी प्रॉब्लम आने वाली है। अगर आप किसी को पेमेंट करते हो, पेमेंट अटक रहा है तो भी काफ़ी प्रॉब्लम आने वाली है, जो मुझे फेस हुई है गाइस। तो इसलिए मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर आप बीएसएनएल में पोर्ट करवाने जा रहे हो तो प्लीज़ रुक जाइए, सोच लीजिए, एक दो बार सोच लीजिए। अगर आप कॉलिंग के लिए ही लेना चाहते हो कि सस्ता है और छोटे वाले कीपैड वाले फ़ोन में अगर आपको बीएसएनएल का कार्ड चाहिए तो ले लीजिए, तो कोई बात नहीं, तो आप जा सकते हो। बट आप ये सोच रहे हो कि मेरे पास ब्रॉडबैंड पड़ा हुआ है और मैं बीएसएनएल यूज़ करूँगा और मुझे बाहर थोड़ा ही नेट चाहिए, तो प्लीज़ ये मत कीजिएगा, क्योंकि मैंने वही सोचा था और मुझे अभी ये दिक्कत फेस हो रही है गाइज़। ओके, तो आप समझ ही गए होंगे कि बीएसएनएल में क्या दिक्कत आती है। इन पंद्रह दिनों में मेरा एक्सपीरियंस बहुत ख़राब रहा है बीएसएनएल के ऊपर, मुझे अच्छा ही नहीं लग रहा है, क्योंकि अभी मुझे ये तीन महीने ये कार्ड को चलाना पड़ेगा, क्योंकि तीन महीने के पहले आप पोर्ट नहीं करवा सकते हो गाइज़। तीन महीने के बाद ही आप इसके पोर्ट में आप इसे मैसेज कर सकते हो गाइस। ओके, तो एक बात का ध्यान रखिएगा, बीएसएनएल लेने के लेने से पहले आप सोच लीजिएगा गाइस। ओके, अब मैं तीन महीने के बाद इसे शायद पोर्ट करवा लूँ। ओके, सो गाइस, वीडियो आपको कैसा लगा है आप समझ ही गए होंगे कि बीएसएनएल अगर आप लोगे तो आपको कुछ ऐसा एक्सपीरियंस फेस होगा। ओके, अगर वीडियो में कुछ भी समझ ना आए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे साथ लिख दीजिए, कमेंट बॉक्स में मुझे शेयर कर दीजिए और उसका मैं आंसर आपको कर दूंगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा है, अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, साथ ही साथ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर से आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए स्टे सेफ, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you so much for watching my channel, thank you so much.